हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि हॉरिजॉन्टल रूल्स ये क्या होता है, जिसको hr tag बोला जाता है। इसके बारे में यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है हॉरिजॉन्टल रूल, जिसको लिखा जाता है hr tag से। तो इसकी यहाँ पे डेफिनेशन है HTML में hr tag thematic break विषय अंतराल को दर्शाने के लिए यूज़ किया जाता है। ये टैग एक हॉरिजॉन्टल लाइन जनरेट करता है, जिसे अलग अलग विषयों को सेपरेट करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। इसे HTML में हॉरिजॉन्टल रूल भी कहा जाता है। तो hr tag का यूज़ हम तब करेंगे जब हमने कुछ लिखा हुआ है, उसको सेपरेट करना चाहते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन से, तब हम यहाँ पे hr tag का यूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे दिए गया है the various attributes of H R tag are, यहाँ पे पहला है साइज़, सेकंड है कलर, थर्ड है नो शेड, और इसके अलावा और भी यहाँ पे एट्रीब्यूट है। इनको यहाँ पे हम प्रैक्टिकली करेंगे। ये इसका एक प्रोग्राम है, create a web page to display horizontal rule of various sizes. तो इस प्रोग्राम को हम नोटपैड में करेंगे। ये नोटपैड में हमने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है हॉरिजॉन्टल रूल का। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा हुआ है HTML, उसके नीचे हेड, उसके नीचे टाइटल, टाइटल में हमने लिखा हुआ है वेरियस हॉरिजॉन्टल रूल्स। इसके बाद टाइटल को बंद किया हुआ है, हेड को बंद किया हुआ है, बॉडी को यहाँ पे पैराग्राफ टैग यूज़ किया हुआ है, इसके बाद एच वन टैग यूज़ किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे मैंने अपने चैनल का नाम लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है hr tag. तो hr tag ये जो है ये एक नॉर्मल टैग है। इसके बाद यहाँ पे hr साइज़, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रूल का साइज़ हमने भरा हुआ है ट्वेल्व। इसके बाद यहाँ पे yashpal tech ये लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे एक और साइज़ यहाँ पे भरा हुआ है हॉरिजॉन्टल साइज़, यहाँ पे ट्वेंटी फोर भरा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे हॉरिजॉन्टल साइज़ थर्टी सिक्स भरा हुआ है। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिखा हुआ है yashpal tech. के बाद फिर यहाँ पे hr साइज़ यूज़ किया हुआ है यहाँ पे सेवेंटी टू। इसके बाद एच वन को बंद किया हुआ है, बॉडी को बंद किया हुआ है और HTML को बंद किया हुआ है। तो ये हमने हॉरिजॉन्टल रूल इसका यहाँ पे एक प्रोग्राम लिखा हुआ है जिसमें कि अलग अलग साइज़ यहाँ पे भरे हुए हैं। जैसे ये देखो यहाँ पे ट्वेल्व है, इसके बाद यहाँ पे साइज़ ट्वेंटी फोर है, इसके बाद यहाँ पे साइज़ थर्टी सिक्स है, इसके बाद यहाँ पे साइज़ सेवेंटी टू है। तो ये अलग अलग साइज़ हमने यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रूल के लिए अप्लाई किए हुए हैं। इसके बाद फिर हम इसको सेव करेंगे, तो फाइल पे जाएंगे और इसको सेव एज करेंगे। सेव एज करने के बाद इसको डेस्कटॉप पे सेव करेंगे, तो यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया है। इसके बाद फाइल नेम देंगे, तो यहाँ पे हमने फाइल नेम दिया एफ जी एच, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद डॉट HTML ये एक्सटेंशन लगाई। इसके बाद इसको सेव करेंगे, ये सेव किया। सेव करने के बाद ये देखो यहाँ पे F G H default browser में ये फाइल आ गई है। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टल रूल यहाँ पे आ गई है। ये देखो पहली जो लाइन है ये नॉर्मल है, यहाँ पे ये दी गई है पहली वाली, ये नॉर्मल है। इसके बाद ये जो सेकंड यहाँ पे दी गई है तो इसका हमने साइज़ भरा हुआ है ट्वेल्व। ये देखो यहाँ पे H R size is equal to twelve, H R का मतलब है हॉरिजॉन्टल रूल, इसका साइज़ जो है ट्वेल्व है। तो ये देखो यहाँ पे सेकंड जो है इसका जो साइज़ है ये ट्वेल्व है। इसके बाद यहाँ पे हमने कुछ लिखा हुआ है, लिखने के बाद यहाँ पे दो साइज़ हमने यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रूल के सेट किए हुए हैं, एक है ट्वेंटी फोर और एक है थर्टी सिक्स। तो ये देखो ये जो साइज़ है ट्वेंटी फोर है, इसके नीचे ये जो बना हुआ है ये थर्टी सिक्स है। इसके बाद फिर हमने यहाँ पे प्रोग्राम में कुछ लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे H R size is equal to seventy two. इसके बाद ये देखो ये जो लास्ट वाली है इसका जो hr साइज़ है वो सेवेंटी टू है, तो ये सेवेंटी टू साइज़ में आ गया है। तो इस तरह हम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रूल का साइज़ सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम नो शेड एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे जहाँ पे हमने साइज़ लिखा हुआ है इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे नो शेड। इसके बाद ये H R size is equal to twenty four है, यहाँ भी हम नो शेड लिखेंगे। इसके बाद H R size is equal to thirty six है, यहाँ भी हम नो शेड लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे hr साइज़ सेवेंटी टू है, यहाँ भी हम नो शेड लिखेंगे। ये नो शेड एट्रीब्यूट का यूज़ करने के बाद हम इसको सेव करेंगे। फाइल पे गए और यहाँ पे सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे। रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये नो शेड एट्रीब्यूट में आ जाएगा। ये देखो ये जो horizontal line है ये नॉर्मल में आएगी, क्योंकि ये नॉर्मल हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, इसके लिए नो शेड एट्रीब्यूट यूज़ नहीं किया हुआ है। इसके नीचे यहाँ पे देखो H R size is equal to twelve और इस यहाँ पे हमने यूज़ किया हुआ है नो शेड, तो ये ट्वेल्व साइज़ है और ये नो शेड में आ गया है। इसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी फोर है, ये देखो ये ट्वेंटी फोर में आ गया है। इसके बाद थर्टी सिक्स है तो ये थर्टी सिक्स में आ गया है। इसके बाद सेवेंटी टू है तो ये सेवेंटी टू है। तो इस तरह से यहाँ पे हम नो शेड एट्रीब्यूट यूज़ कर सकते हैं। अगर horizontal line को हम कलर देना चाहते हैं तो हम कलर भी दे सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे नो शेड की जगह यहाँ पे लिखेंगे हम कलर। ये कलर लिखा हमने, यहाँ पे कलर लिखा रेड। इसके बाद यहाँ पे इसको मिटाया और यहाँ भी हमने कलर लिखा। इसके बाद इक्वल टू और यहाँ पे हमने लिखा ग्रीन, ये ग्रीन कलर लिखा। इसके बाद यहाँ पे इसको नो शेड, इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे और यहाँ पे कलर लिखेंगे इज इक्वल टू येलो, और कलर यहाँ पे हमने दिया येलो। इसके बाद यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे कलर लिखेंगे, फिर इक्वल टू ऑरेंज। कलर के लिए यहाँ पे हम डबल क्वाटेशन लगा देंगे, ये डबल क्वाटेशन लगाया। इसके बाद ग्रीन के लिए भी, इसके बाद येलो के लिए डबल क्वाटेशन लगाएंगे, इसके बाद ऑरेंज के लिए डबल क्वाटेशन लगाएंगे। तो ये हमने यहाँ पे कलर सेट कर दिया। तो यहाँ पे ये देखो एच आर साइज़ यहाँ पे हमने 12 लिखा हुआ है और इसका जो कलर आना चाहिए वो रेड आना चाहिए, तो इसका जो कलर आएगा वो रेड में आएगा। इसके बाद यहाँ पे ये सेकंड वाला देखो H R size is equal to twenty four और यहाँ पे इसको कलर दिया गया है ग्रीन, तो इसका जो कलर आएगा वो ग्रीन में आएगा। इसके बाद यहाँ पे थर्ड देखो H R size is equal to thirty six और कलर यहाँ पे इक्वल टू येलो दिया हुआ है। 36 इसका साइज है तो इसका कलर जो आएगा वो येलो में आएगा। इसके बाद ये जो लास्ट वाला है colour is equal to orange, ये जो लास्ट वाला है इसका जो कलर आएगा वो ऑरेंज में आएगा। इसको यहाँ पे करके देखते हैं तो फाइल पे जाते हैं और इसको सेव कर देते हैं। इसके बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो जो कलर हमने यहाँ पे दिए हुए हैं वो कलर यहाँ पे अप्लाई हो जाएंगे। तो इसको करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये कलर में आ गए। तो ये देखो ये पहले वाला रेड है, यहाँ पे H R size is equal to twelve और कलर रेड, तो ये साइज़ इसका 12 है और कलर जो है रेड है। इसके बाद सेकंड देखो H R size is equal to twenty four, colour is equal to green, तो ये 24 साइज़ है और ये कलर जो है ग्रीन में आ गया है। इसके बाद थर्ड देखो H R size is equal to thirty six, colour यहाँ पे येलो दिया हुआ है, तो ये देखो ये 36 साइज़ है और जो कलर है येलो है। ये लास्ट वाला देखो H R size is equal to seventy two, colour is equal to orange, तो ये 72 साइज़ है और इसका जो कलर है वो ऑरेंज में आ गया है। तो इस तरह से यहाँ पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन के लिए कलर सेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि हॉरिजॉन्टल रूल का यूज़ कैसे किया जाता है, इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।